हेलो नमस्कार सभी को, मैं कृष्ण कुमार एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel First Sight Education पे स्वागत करता हूं। साथियों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि राजस्थान में भाई सीईटी के फॉर्म निकल चुके हैं। अगर कोई भी कैंडिडेट राजस्थान में सीईटी के फॉर्म अप्लाई करना चाहता है तो उसके लिए पोर्टल खोल दिया गया है। तो इसकी भाई आपकी स्टार्टिंग डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है, आपका जो आवेदन का शुल्क क्या रहेगा, आपका एग्जाम कब होगा, Syllabus क्या होगा, इससे रिलेटेड भाई आज की वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हम देंगे भाई। तो बता देते हैं भाई, देखिए भाई 22 सितंबर से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, जो कि कहीं ना कहीं आपके भाई 21 अक्टूबर तक ये फॉर्म चलेंगे। उसके बाद 6 से लेकर 9 जनवरी तक भाई आपकी परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। राजस्थान सीईटी के एग्जाम की हम बात कर रहे हैं, जिसके तहत पटवारी की हो चाहे राजस्व की हो, ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियां कराई जाती हैं। देखिए साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर हम आपको बता देते हैं कि अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और बिना टेस्ट सीरीज के कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं भाई आप एक्यूरेसी के मामले में हो, चाहे वो आप स्पीड के मामले में हो, तो कहीं ना कहीं वो पीछे रह सकते हैं। इसलिए आज ही टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए, जिसके अंदर भाई आपको 600 प्लस एग्जाम की टेस्ट सीरीज मिलती है केवल केवल आपको 324 रुपये में भाई। 360 का ये ऑफर अभी चल रहा है, लेकिन अगर आप हमारा कोड कैपिटल FSC use करेंगे जब इसको परचेज करेंगे तो आपको 10% का एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा। तो ये आपको भाई 324 में ये टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। आप किसी भी एग्जाम की, एस एस सी जी एल हो, सी एच एस एल हो, रेलवे हो, चाहे राजस्थान सीईटी हो, चाहे हरियाणा सीईटी हो, कोई भी एग्जाम हो, उसके लिए आप इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर हमारा कोड जरूर यूज करें, कैपिटल FSC, 10% ऑफ मिलेगा। यानी कि आपको एक साल के लिए 324 रुपये में एक दिन का आपको एक रुपये भी नहीं पे करना, उससे भी कम रुपए आपके लगते हैं। तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इसको परचेज कर सकते हैं। आइए बात कर लेते हैं भाई नोटिफिकेशन के बारे में। देखिए भाई 22 सितंबर को नोटिफिकेशन आई है, 21 अक्टूबर तक आपके भाई फॉर्म भरे जाएंगे और ये कॉलम नंबर 7 के अंदर दिया गया है। देखिए यहाँ पर आयु और उससे पहले भाई ये कॉलम नंबर 7, यहाँ पर आपके भाई आवेदन कब से स्टार्ट होंगे भाई 22 सितंबर से स्टार्ट हो चुके हैं, आज 25 सितंबर हो चुकी है और 21 अक्टूबर तक ये आपके रात के 12 बजे तक फॉर्म जमा किए जाएंगे। ऐसा भाई ये नोटिस आया है और नोटिफिकेशन के अंदर भी दिया गया है। परीक्षा का आयोजन कब कराया जाएगा, ये देखिए भाई बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। राजस्थान की जो कर्मचारी चयन आयोग की, जिसके अंदर क्या है कि भाई आपको डेट साथ में नोटिफिकेशन के साथ दी गई है। हरियाणा में क्या होता है कि डेट नहीं दी जाती, स्टूडेंट मांग करते रहते हैं लेकिन डेट प्रोवाइड नहीं की जाती, ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है भाई। तो राजस्थान की एक बहुत अच्छी पहल है और यूपी की भी ऐसा ही है, तो बहुत अच्छा है वहाँ पे। तो 6 जनवरी से लेकर 9 जनवरी तक भाई आपका ये भाई एग्जाम आपका कंडक्ट कराया जाएगा। अब अगर एक से ज़्यादा चरणों में परीक्षा होगी तो नॉर्मलाइजेशन भी इस परीक्षा के अंदर होगा, ये मेंशन किया गया है। आइए अब बात कर लेते हैं कंप्लीट नोटिफिकेशन के ऊपर भाई। तो इसके अंदर क्या होगा भाई हमारा, देखिए कौन-कौन सी पोस्ट होंगे भाई इस पद के लिए। अभी स्टूडेंट्स ने जिन्होंने 12वीं पास की है वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएशन कर रखी है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, वो क्वालिफिकेशन के अंदर बताएंगे भाई। देखिए भाई इसके तहत कौन-कौन सी जो आपकी पोस्ट भरी जाती है वो प्लाटून कमांडर की भरी जाती हैं, जिलेदार की पोस्ट है भाई, पटवारी की पोस्ट है, कनिष्ठ लेखाकार की पोस्ट है, तहसील राजस्व लेखाकार की पोस्ट है, पर्यवेक्षक महिला अधिकारिता की पोस्ट है, पर्यवेक्षक की है, उप जेलर की है और छात्रावास अधीक्षक ग्रेड सेकंड की पोस्ट है। ये आपकी भाई ये क्या है, ये आपकी भाई टोटल भाई पदों के नाम दिए गए हैं। इसके साथ में दिशा निर्देश दिए गए हैं। ये आपकी जो ये कंप्लीट पीडीएफ है ये हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर डाल दी जाएगी, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। Syllabus भी वहां पर डाल दिया जाएगा और नीचे उसका लिंक टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर जाकर इसको आप चेक कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया वही है कि आपको भाई रजिस्ट्रेशन करवाना है। जब आप साइट के ऊपर जाएंगे और साइट भी आपको दे रखी है भाई H T T P R S M double S B Rajasthan government dot in, यहाँ पर जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके बाद देखिए भाई आवेदन व परीक्षा शुल्क आपके पैसे कितने लगेंगे। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो भाई आपके सामान्य वर्ग व क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदक आपको चार सौ पचास रुपये पे करने हैं। इसके साथ में नॉन क्रीमी लेयर में पिछड़ा वर्ग है उनको साढ़े तीन सौ रुपये पे करने हैं। और इसके साथ में अनुसूची जाति व अनुसूचित जनजाति के आवेदक ढाई सौ रुपये पे करेंगे। ये आपके भाई कंप्लीट आपको भाई दिया गया है और ये आप देख सकते हैं, जो भी जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा आपको कितने रुपए पे करने हैं भाई, ठीक है। इसके साथ में देखिए भाई ये फिर से पोस्ट दी गई हैं, पोस्टों के नाम हैं। ये आपकी देखिए भाई प्लाटून कमांडर की पदों की संख्या तिरतालीस है, पटवारी की दो सौ बहत्तर है, कनिष्ठ लेखाकार की उन्नीस सौ तेईस है, जिलेदार की कोई पोस्ट ही नहीं है, तहसील राजस्व लेखाकार की एक सौ अट्ठानवे पोस्ट हैं, पर्यवेक्षक महिला अधिकारी अधिकारिता की एक सौ छिहत्तर पोस्ट हैं, उप जेलर की उनचास हैं, छात्रावास अधीक्षक ग्रेड की 335 पोस्ट हैं भाई। अभी Syllabus के बारे में भी बात करेंगे, बहुत अच्छा Syllabus डिफाइन किया गया है, ऐसा नहीं है जैसा हरियाणा में होता है। राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत अच्छा मौका है और हरियाणा के स्टूडेंट भी अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी इसके अंदर भाई अप्लाई कर सकते हैं भाई। दिशा निर्देश दिए गए हैं, इनका आपको ज़्यादा कुछ वो है नहीं। आप देखिए पात्रता व शैक्षणिक योग्यता, अगर आप पटवारी के लिए हैं तो आपको क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए। इसके साथ में भाई और कुछ ये दिए गए हैं, अगर इनमें से आप इसके इक्विवेलेंट हैं तो भी आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ग्रेजुएशन आपकी भाई यहाँ पर मांगी गई है, स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण ये, ये आपकी होनी चाहिए भाई, ठीक है। जल संसद जिलेदार के लिए भाई स्नातक ये भी ग्रेजुएशन मांगी गई है। गृह विभाग में प्लाटून कमांडर की देखा जाए तो यहाँ पे भारत में विधि द्वारा प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक या उसके समतुल्य अर्हता होनी चाहिए, ठीक है। लगभग ग्रेजुएशन है भाई, लगभग देखा जाए तो कुछ के अंदर भाई आपकी ट्वेल्थ भी होगी, ठीक है। आयु की बात कर लेते हैं तो आयु की बात अगर करते हैं तो दो साल की छूट दी जाएगी। तो आयु सामान्य पद समान पात्रता परीक्षा में शामिल पदों की भर्ती के लिए आयु सीमा पद से संबंधित है, ये भाई ऊपर ही डिफाइन कर चुके हैं। देखिए ये 21 से 40 है, 18 से 40 है, तो ये आपकी शैक्षणिक योग्यता के साथ में भाई आपकी आयु दे दी गई है और उसके साथ में अगर किसी को छूट मिलेगी वो भी आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। सेवन का है कि भाई फॉर्म है वो 22 सितंबर से निकल रहे हैं और आपके 21 दिसंबर तक फॉर्म है। परीक्षा का आयोजन 6 से लेकर 9 जनवरी तक आपका इसका कराया जाएगा। एक से ज़्यादा चरण में अगर परीक्षा होती है तो भाई आपका नॉर्मलाइजेशन की परीक्षा, नॉर्मलाइजेशन का मेथड अप्लाई किया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग नहीं है भाई इस एग्जाम में, ये एक बड़ी बात है और सभी एग्जाम में है, यूपी में भी नहीं है, हरियाणा में भी नहीं है, ठीक है। इसके बाद देखिए भाई नियुक्ति की अयोग्यता, ये सभी भाई कोई एग्जाम देते हुए पकड़ा जाता है, अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं तो भी आपको भाई अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। ये सारी प्रक्रिया आपको दी गई है। अब चलते हैं भाई आपके पाठ्यक्रम यानी कि Syllabus क्या है। एक बहुत अच्छी बात है कि Syllabus को डिफाइन किया गया है। देखिए एक हरियाणा ऐसा राज्य है जहाँ पे Syllabus लगभग डिफाइन नहीं होता है, वो कहीं से भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा हर राज्य में Syllabus की का एक भाई विवरण चलता है, एक ये बहुत अच्छे तरीके से डिफाइन किया जाता है। राजस्थान की ये जो सीईटी की परीक्षा है वो डेढ़ सौ नंबर की हो, 300 अंक की होगी और 150 जिसके अंदर भाई आपके क्वेश्चन होने वाले हैं 150 के राउंड, और सभी अंक समान अंक के होंगे और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है भाई। और Syllabus देखिए भाई, पाठ्यक्रम विवरण में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर विशेष बल के साथ राजस्थान व भारत का इतिहास, इसमें आपको पॉइंट दिए गए हैं। टेलीग्राम चैनल पे जाके इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं। राजस्थान का इतिहास, कला, सांस्कृतिक, साहित्य, परंपरा और विरासत, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। भारत का भूगोल, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन उठाए जाएंगे। राजस्थान का भूगोल राजस्थान जी के जरूर आएगी भाई, और सब कुछ मेंशन है कहाँ कहाँ से टॉपिक आने वाले हैं। राजस्थान पर विशेष बल के साथ भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, भारत की अर्थव्यवस्था, राजस्थान की अर्थव्यवस्था, विज्ञान व प्रौद्योगिकी, और इसमें भी मेंशन है भाई कौन कौन से टॉपिक आने हैं। इसके साथ में आपकी भाई रीजनिंग आने वाली है। रीजनिंग के साथ में लैंग्वेज नॉलेज, सामान्य हिंदी के क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश के क्वेश्चन आएंगे, कंप्यूटर आएगा, और इस तरीके से भाई कुछ घटनाएं जैसे खेलकूद की घटनाएं, और ये बोर्ड की वेबसाइट आपको दी गई है, यहाँ पर जाकर आप अपना फॉर्म भाई अप्लाई कर सकते हैं और इस पीडीएफ को भी वहाँ पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हरी हरिप्रसाद शर्मा हैं जो कि अध्यक्ष हैं भाई इस आयोग के, ठीक है। तो ये एक पूरी इन्फॉर्मेशन थी आपके। अगर कोई भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है, फॉर्म निकल चुके हैं और वहाँ पर जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और इन्हीं बातों के साथ आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर कोई क्यूरी है तो नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।